हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ से exercise 1.6 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लेकर के आया हूँ। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे पास, find first 64 raise to the power 1 by 2, second 32 raise to the power 1 by 5, third 125 raise to the power 1 by 3। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन है, इसमें हमें यहाँ पर जो है इसको सॉल्व करना है। तो इसका पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे 64 raise to the power 1 by 2। Okay, solution we have 64 raise to the power 1 by 2। First of all we prime factorize 64। Okay, हम जो है 64 का क्या फाइंड करेंगे, prime factor. So it is divide by 2, 2 3 जा 6, 2 2 जा 4, अगेन 2 1 जा 2, 2 6 जा 12, 2 8 जा 16, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2। तो यहां से हम देखेंगे कि जो प्राइम फैक्टर है 2 के वो बन रहे हैं 1 2 3 4 5 6। So we can write 64 is equal to 2 raised to the power 6. Okay, we can write 64 is equal to 2 raised to the power 6. हम जो है 64 को 2 के घाते 6 के रूप में लिख सकते हैं। तो इस केस में क्या होगा, जहां पर 64 है वहां पर हम पुट कर सकते हैं 2 raised to the power 6। किसके प्लेस पर, 64 के प्लेस पर हम रख सकते हैं 2 raised to the power 6। अब ये जो 1 बाई 2 है ये तो अलग से है, तो मैं यहाँ पर ऐसे ही राइट कर देंगे 1 by 2। Okay, now you know if a raised to the power m raised to the power n, then you can write a raised to the power m into n। ठीक है, अगर पावर के ऊपर पावर है तो आप पावर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो ये 6 एक पावर है, 1 बाई 2 एक पावर है, इन दोनों को आपस में हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। So further we can write 2 raised to the power 6 into 1 by 2। Okay, ये हमारे पावर हैं, क्या है पावर। अब देखो ये कट सकता है, 2 1 जा 2, 2 3 जा 6। सो फर्दर का जो रिजल्ट बचेगा हमारे पास वो बचेगा 2 raise to the power 3 over 1। अगर किसी भी नंबर के डिनोमिनेटर में 1 है तो उसका कोई मतलब है नहीं, हम उसे ऐसे हटा सकते हैं। ओके, तो मीन्स ये क्या बच गया, 2 raise to the power 3, means हम उसको ऐसे राइट कर सकते हैं 2 क्यूब्ड। ओके, और 2 क्यूब्ड का आंसर कितना होता है, what is the cube of 2 which is equal to 8। कितना, 2 क्यूब 8। ओके, तो ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का।
आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। देखो ये वाला सेक्शन आप रफ कर सकते हो, आप डायरेक्ट ये कर सकते हो, ठीक है, जहां पर 64 के प्लेस पर 2 रेज टू the power 6 आप राइट कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। Now we have second question which is 32 raised to the power 1 by 5. Okay, 32 raised to the power 1 by 5. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले 32 को प्राइम फैक्टराइज करेंगे। 2 वन जा 2, 2 सिक्स जा 12, 2 एट जा 16, 2 फोर जा 8, 2 टू जा 4, 2 वन जा 2। सो कितना आ गया देखो, 1 2 3 4 5 means 32 is equal to 2 raise to the power 5। अब बहुत बच्चे कंफ्यूज होंगे, सर ये 2 रेज टू the power 5 कैसे आया, उसको भी मैं दिखा देता हूं कैसे आया। देखो ये जो प्राइम फैक्टर है 2 का, उसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं 2 into 2 into 2 into 2। Okay, तो अब ये जितनी बार मल्टीपल में आया होता है हम उसको ऐसे भी राइट कर सकते हैं 1 2 3 4 5, तो 2 raise to the power 5। Okay, तो आज से आप जान लीजिए कि 32 इज इक्वल टू कितना होता है 2 raise to the power 5, 64 is equal to कितना होता है 2 raise to the power 6। Okay, 16 is equal to कितना होता है 2 raise to the power 4, 8 is equal to कितना होता है 2 raise to the power 3, 4 is equal to क्या होता है 2 raise to the power 2, और 2 इज इक्वल टू कितना होता है भाई 2 raise to the power 1। Okay, तो यहाँ पर देखो हमें यहाँ से क्या पता चल गया भाई 32 is equal to 2 raise to the power 5। अब इसका क्या करेंगे, जहां 32 है वहां पे रख देंगे। तो देखो 32 तो सिर्फ इतना है ना, ये अलग है, तो हम सिर्फ 32 के प्लेस पे रखेंगे। Solution we have 32 raise to the power 1 by 5 is equal to, जहां पर 32 है वहां पे रख देंगे 2 raise to the power 5 1 over 5। और फिर से वापस से हम लगाएंगे a raise to the power m raise to the power n is equal to a raise to the power m into n. We can further write 2 raise to the power 5 into 1 by 5। आप चाहो तो इसके भी अपन 1 लगा सकते हो, लेकिन कोई जरूरत ही नहीं है इसकी, ठीक है। तो अभी के लिए 5 वन जा 5, ये कट जाएगा, तो कट के क्या बचेगा, देखो यहाँ पर 1 और यहाँ पर 1, 1 1 जा 1, तो simply 2 raise to the power 1 बचेगा। और 2 raise to the power 1 का आंसर कितना होता है 2, तो यहाँ पर हो जाएगा 32 raise to the power 1 by 5 is equal to 2, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया। ये आपका रफ वर्क है, आपका मन करे लिखो, मन करे नहीं लिखो, कोई जरूरत नहीं है, ठीक है।
तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप इसे चाहो तो राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो इस क्वेश्चन का हमारा लास्ट पार्ट है 125 raise to the power 1 by three. Okay, तो इस क्वेश्चन को भी हम ऐसे ही सॉल्व करेंगे। वैसे तो हमें ये बात पता होना चाहिए कि जो 125 होता है क्यूब ऑफ 5 होता है, means 5 raised to the power 3 is equal to 125, but we do prime factorization of 125. Okay, so first I divide it by 5, 5 to the 10, 5 5 जो 25 and, uh, 5 5 जो 25, 5 1 जा 5। तो इस प्रकार से हमें कितने 5 देखने को मिल रहे हैं, 3। तो इसको हम फर्दर ऐसे राइट कर सकते हैं, 125 is equal to 5 into 5 into 5, so we can say 5 raised to the power 3। तो हमें बस कुछ नहीं करना है, जहां पर 125 है वहां पे रखना है 5 क्यूब्ड। क्या रखना है, 5 क्यूब्ड, ठीक है। So solution we have 125 raised to the power 1 over 3 is equal to, तो जहां पर 125 है वहां पर हम पुट कर सकते हैं 5 raised to the power 3 whole raised to the power 1 by 3। और फर्दर हम यहाँ पर लगा देंगे ये वाला property, because a raised to the power m raised to the power n is equal to a raised to the power m into n। तो ये वाला प्रॉपर्टी लगा देंगे, पावर आपस में क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर हो जाएगा 3 into 1 over 3, okay. और ये 3 से 3 क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो यहाँ पर सभी 1 1 दिख रहा है, तो 5 raised to the power 1 हो जाएगा, और 1 का पावर तो 5 ही आएगा, ठीक है। किसी भी नंबर के पावर अगर 1 होता है तो नंबर वही आएगा। अब 5 के पावर 1 है तो नंबर कितना आएगा, 5। So finally we can say 125 raised to the power 1 over 3 is equal to what? 5. What? 5. Okay. तो ये हमारा रफ सेक्शन हो गया और ये हमारा आंसर हो गया। रफ सेक्शन को दिखाने की बहुत ज़्यादा जरूरत है नहीं, फिर भी अगर आप चाहते हो तो आप राइट कर सकते हो। ये हमारा आंसर होगा। आप चाहें तो इसको राइट डाउन कर लें या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।